नमस्कार, समाचार एकांश के खास कार्यक्रम चर्चा में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव कुमार चतुर्वेदी। आधुनिक जीवन शैली आज के जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा बन चुकी है। भागदौड़ की जिंदगी, घर से लेकर कामकाज तक तमाम तरह की जिम्मेदारियों का बोझ और उससे जुड़ी चिंताएँ और इन सबसे बढ़कर आपाधापी की इस जीवनचर्या में खानपान को लेकर की जा रही लापरवाही, कुल मिलाकर इन सब जरूरतों और विवशताओं के कारण कब हम आधुनिक जीवन शैली से जुड़ी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, यह हमें पता ही नहीं चल पाता है। एक और जहाँ आधुनिक तकनीक से जुड़े कंप्यूटर, मोबाइल और मोटर स्कूटर आदि वाहनों आदि से हमारे जीवन में आसानी आई है और बहुत सी दिक्कतों से भी हमें निजात मिली है, वहीं दूसरी ओर इन मशीनी सुविधाओं के चलते हड्डियों की बीमारी से लेकर तंत्रिका तक की बीमारियाँ भी हमारे बीच तेजी से घर करती जा रही हैं। आज अवसाद और मनोविज्ञान से जुड़ी दिक्कतों और समस्याओं को लेकर बड़ी संख्या में युवा वर्ग डॉक्टरों तक पहुँच रहा है। वहीं डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर और कंधे के दर्द तथा सर्वाइकल जैसी बीमारियाँ भी अब महज 25 से 30 साल की उम्र वाले नौजवानों में भी बड़े पैमाने पर दिखने लगी हैं। आज का हमारी चर्चा का विषय इन्हीं चिंताओं से जुड़ा है और हम चर्चा में लेकर आए हैं आधुनिक जीवन शैली से जुड़ी बीमारियाँ और उनसे बचाव के उपाय। इस विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर पंकज श्रीवास्तव, जो चिकित्सक होने के साथ साथ आधुनिक जीवन शैली की दिक्कतों को लेकर परामर्श भी देते आ रहे हैं। डॉक्टर निर्मल गुप्ता, जो एसजीपीजीआई में लखनऊ में हृदय रोग शल्य चिकित्सा विभाग के विभागाध्यक्ष हैं, और मुकेश कुमार सिंह, जो योग विशेषज्ञ हैं। मैं चर्चा की शुरुआत करना चाहूंगा प्रोफेसर निर्मल गुप्ता जी से। आ, सर, इसके पीछे क्या कारण आपको लगता है? जीवन में अनुशासन की कमी?
जीवन में अनुशासन एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे जीवन के अनुशासन को बाधित करती हैं। जैसे कि पॉल्यूशन। पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है और अभी आधुनिक विज्ञान में ये हमें मालूम पड़ता है कि जो बहुत सारी बीमारियाँ हैं जो कि जीवन शैली से जुड़ी हुई हैं, इनमें इन्फ्लेमेशन का एक बहुत बड़ा रोल है। ये इन्फ्लेमेशन पॉल्यूशन की वजह से और इतने सारे पॉल्यूटेंट्स जो हमारे खाने में भी शामिल हैं, जैसे कि शुगर, सॉल्ट और फैट, जिसमें कि ऑक्सीडाइज्ड फैट मेन तौर पे, जिसमें कि हम तली हुई चीज़ें खाते हैं, एक ही तेल में तली हुई कई बार चीज़ें, और प्रिजर्वेटिव्स, ये इनका एक बहुत बड़ा रोल है हमारे जीवन शैली से संबंधित बीमारियों को बढ़ाने में।
जी।
तो जैसे कि आपने कहा कि अनुशासन, यदि हमें ये मालूम हो कि जितना भी हम प्रकृति के नज़दीक जाने वाली चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे अपने जीवन में और अपने भोजन में, हम इन बीमारियों से बचने का उपाय कर सकते हैं।
जी, प्रकृति से के पास जाने की जब बात चलती है तो मुकेश जी योग से जुड़े हुए हैं। मुकेश जी बताइए कैसे हम प्रकृति के पास जाकर के और आधुनिक जीवन शैली से जुड़ी बीमारियों से निपट सकते हैं?
पहले तो हम ये बताएँ कि क्योंकि आजकल का जो जीवन है, वो जो हम लोगों की कार्यशैली है, सबसे बड़ा तो कार्य है। किसी को सुबह जाना, किसी को शाम को जाना, किसी को दिन में जाना, तो हम प्रॉपर डाइट ही नहीं लेते। कोई सुबह चला गया, चाय पी के चला गया, खाना खाता ही नहीं, ना हम ले जाते हैं। तो जो जहाँ गए, जो आजकल जो मिल रहा है वही खा लेते हैं, कहीं से बाहर से मंगा लिया, क्योंकि आधुनिक जीवन शैली, एक फोन किया खाना आ गया हमारा। तो हम पौष्टिक भोजन भी नहीं ले रहे हैं, जो मिल रहा है बाहर आज वही खा रहे हैं, और समय से नहीं खाते, बिना समय हम खा लेते हैं।
जी।
जब हमको भूख लगती तब हम खाना नहीं खाते, आगे पीछे खाते हैं।
जी।
तो ये सबसे बड़ी दिक्कत हो रही है, इसकी वजह से हो रहा है। क्योंकि मेन ये है कि अगर हम समय से भोजन लें, पौष्टिक भोजन लें, तो हमारे लिए ज़्यादा वो है, ना कि जैसे हम हैं गाड़ी, हम लोग पता है कि हम अगर गाड़ी चलाते हैं बिना पेट्रोल के नहीं चलेगी, लेकिन हम अपने आप को रातों दिन चलाते हैं, कुछ भी ले लिया, थोड़ा सा ले लिया, ज़्यादा ले लिया, लेकिन उसका ध्यान नहीं रखते।
डॉक्टर पंकज जी के पास चलता हूँ। आप क्या समझते हैं इस बारे में? अभी डॉक्टर साहब ने जो प्रकृति से जुड़ने की बात करी, तो आप तो इस बारे में आपके पास बहुत सारे मरीज जा रहे हैं, आपसे मेरी अक्सर बातचीत होती रहती है, तो आपको क्या लगता है?
हाँ जी हाँ जी। देखिए, प्रकृति और हमारा शरीर दोनों आपस में ऐसे सामंजस्य के साथ हैं कि हमें एक दूसरे को समझ के चलना है। आज जिस टॉपिक पे हम बैठे हैं, आधुनिक जीवन, हमें किसी के दोष को नहीं निकालना है।
जी। जी।
हमें जो कमियाँ हमारे शरीर में या जीवन शैली में हो रही हैं उनको हम सुधारें कैसे।
जी। जी।
हो सकता है सामने वाले के हिसाब से वही सही हो, हमारे हिसाब से प्रकृति से थोड़ा सा हट के हम काम कर रहे हैं।
जी। जी।
तो उसको समझना ये पड़ेगा कि किस दिशा में हम अपने शरीर को ले चलते हैं और इस हापातापी की जिंदगी जो हमारी पड़ी है, भागती हुई चला जाता हूं किसी की धुन में, बस इसी तरह से जो कि आप सोचते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, ना आगे की सोच ना पीछे की सोच, बस जाने की सोच है, उसको रोकने का उपचार हमें करना है।
जी। जी जी। जी।
तो माध्यम बहुत से हो सकते हैं, हमारे योग गुरु हैं, हमारे सर हैं, हम लोग हैं, अलग अलग विधा से उसको संभाल के प्रकृति की तरफ भी हम जा सकते हैं और जीवन शैली को हम थोड़ा सा सुधारने की तरफ एक काम कर सकते हैं।
प्रोफेसर गुप्ता साहब, आप तो हृदय रोग शल्य चिकित्सा से जुड़े हुए हैं और मैं समझता हूं कि बहुत सारी दिक्कतों वाले लोग इस इन से दिक्कतों के चलते हुए लोग आपसे मिलते हैं।
जी।
आपने बीच में कुछ बच्चे भी हमें, मैं एक बार आपसे मिला था आपके हॉस्पिटल में, और कुछ बच्चे भी आपने दिखाए थे बहुत ही छोटे, वे भी हृदय रोग से ग्रसित है। क्या लगता है कि उन पर भी आधुनिक जीवन शैली का कुछ प्रभाव है?
बिल्कुल है। जिस समय आप मुझसे मिले थे उस समय एक अफगानिस्तान से एक बच्चा आया था जिसका मैंने ऑपरेशन किया था।
जी।
और सबसे बड़ी विडंबना यह है कि मैं एक हृदय शल्य चिकित्सक हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि हृदय शल्य चिकित्सा की जो जो बारी आती है वो उससे पहले हृदय की बीमारियों को रोकथाम करने की भी बारी आती है। और मैं कहता हूँ आ अब लौट चलें। यदि हम प्रकृति के सानिध्य में जितना जाने की कोशिश करेंगे, सवेरे उठने से लेकर शाम रात सोने तक, आप यकीन मानिए कि हृदय की ही नहीं, जीवन शैली से जुड़ी सारी समस्याओं का इलाज हमारी माँ प्रकृति के आलिंगन में है।
जी।
माओ में जो जन्मजात हृदय से संबंधित बच्चे पैदा होते हैं, इनमें भी पोल्यूशन एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है और वो पोल्यूशन हवा का हो सकता है, पानी का हो सकता है, सांस का भी हो सकता है।
जी। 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 जी।
वो ऐसे हो सकता है कि आजकल आधुनिक महिलाएं हैं, स्मोकिंग करती हैं, ड्रिंकिंग भी करती हैं और बहुत सारे ऐसे पदार्थों का अपने मेकअप में इस्तेमाल करती हैं जिनका एक बहुत ही हानिकारक प्रभाव उनकी त्वचा से एब्जॉर्ब होकर ये बच्चे पर डालते हैं।
जी। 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 जी।
उनकी जीवन शैली के अंदर आराम नहीं है, बहुत ज़्यादा शुगर और शुगर से बनी हुई चीज़ों का सेवन है,
जी। जी।
प्रिजर्व भोजन, पैकेज्ड भोजन एंड प्रोसेस्ड भोजन का भी बहुत ज़्यादा शामिल है और इन सब का प्रभाव माँ के खून के जरिए बच्चे पर पड़ता है।
जी। जी।
इसी कारण बच्चों में जन्मजात हृदय के ही नहीं, बाकी सारे, यहाँ तक कि कैंसर और डायबिटीज नवजात शिशुओं के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में नजर आते हैं।
जी। पंकज जी, ये अब आप देख रहे हैं कि मोबाइल हुआ, कंप्यूटर हुआ, हमारे जीवन का अनिवार्य हिस्सा बन चुका है और मैं समझता हूं कि इसके बिना अब तो काम होना, काम हो पाने की कल्पना करना जो है बड़ा मुश्किल है। तो आपको क्या लगता है इससे ये सर्वाइकल और ये कंधे के दर्द या रीढ़ की हड्डियों के दर्द, इसकी समस्याएं बढ़ रही हैं?
मशीन हमारा प्रोडक्ट है।
जी।
मशीन हमने बनाया है।
जी।
मशीन ने हमें नहीं बनाया है।
जी।
हमने मशीन अपनी सुविधा के लिए बनाई है।
जी।
उसके कुछ नियम हैं, कानून हैं, कुछ तरीके हैं जिनके हिसाब से हमें उस पर काम करना है।
जी।
कंप्यूटर, मोबाइल, लैपटॉप सारी जिंदगी की जरूरतें हैं।
जी।
जैसे खाना खाना जरूरी है, पानी पीना जरूरी है, वैसे आज के समय में इसकी जरूरत सबसे ज्यादा है।
जी।
हर चीज हम अपने हाथ में लेके चल रहे हैं।
जी।
उसकी वजह से स्पॉन्डिलोसिस हो रही है, ऐसा हम कह सकते हैं, लेकिन सिर्फ़ उसकी वजह से ही हो रही है, ऐसा नहीं है।
जी। हम्म हम्म
ये बड़ा एक अलग सी चीज़ मैं बता रहा हूँ तो कि हम ये कहते हैं कि तुमने मोबाइल यूज़ किया तो बच्चों को तुम्हें स्पॉन्डिलाइटिस हो गई।
जी। जी।
ऐसा नहीं है, मोबाइल उसको यूज़ करना है, बस हमें तरीका बता देना है कि तुम्हें कैसे बैठना है।
जी जी।
तो उससे मोबाइल भी यूज़ होगा, वर्किंग भी करेंगे और उठने बैठने के तरीकों को अगर हम अपनी लाइफ में सुधार लें।
जी। नहीं तो मान लीजिए कंप्यूटर पे हम काम कर रहे हैं तो हमको किस तरह की सावधानी बरतनी है बैठने के बारे में?
बहुत आसान तरीका है, अगर हम कंप्यूटर पे झुक के बैठे हैं, ऐसे करके कर रहे हैं नीचे देख के, तो हमारी गर्दन आगे की तरफ़ झुकी रहेगी।
जी। जी। जी हाँ।
झुकी रहेगी, अगर हम चार से आठ घंटे छह घंटे काम करते हैं तो परेशानी है।
जी।
अगर इसी को हम हल्का सा उठा करके ऐसे कर लें, सामने पे लेवल पे कर लें, जैसे हमारा मॉनिटर आई लेवल पर आएगा, हमारी स्पाइन स्ट्रेट हो जाएगी और स्पाइन के स्ट्रेट होते ही सारे संचार हमारे शरीर के एकदम नॉर्मल होते चले जाएँगे।
जी। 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 जी।
तो लैपटॉप, मोबाइल हम यूज़ करें बगैर उसके अब ज़िंदगी लगता नहीं कि पॉसिबल है आज के भागते समय में।
जी। जी।
तरीके यूज़ कर लें तो इस लाइफ स्टाइल को हम थोड़ा सा मैनेज कर सकते हैं।
मुकेश जी, आपका क्या कहना है इस बारे में? कैसे इन इस तरह की जो दिक्कतें हैं, जो कंधे के दर्द वाली, गले गले में यहाँ पे सर्वाइकल की प्रॉब्लम, घुटनों में भी दर्द अब महसूस लोगों को होता है, क्या
हाँ सर। अब यही एक कार्य बढ़ते जा रहे हैं।
तो क्या करना चाहिए इसमें?
तो इसके लिए है कि आप सुबह उठिए, थोड़ा सा टहलिए, योगा करिए, एक्सरसाइज करिए, ताकि हम लोगों के हाथ पैर जो है नियमित आप करिए।
जी। अच्छा। जी। जी। जी।
ये नहीं कि हमने दो दिन कर लिया उसके बाद बंद कर दिया, उसके बाद कहीं भी दिक्कत है।
जी जी।
आप नियमित करिए, नियमित योग करिए, नियमित प्राणायाम करिए, जिससे हमारा शारीरिक नहीं मानसिक भी वो होता है और हाथ पैर जितने भी हैं सब एक्टिव रहते हैं।
जी। जी।
हम आप नियमित टहलेंगे, योगा करेंगे, प्राणायाम करेंगे तो जो है हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है, हमारी जो भी है वो सब ठीक रहती है, और नहीं तो फिर दिक्कत होने लगती है।
जी। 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 जी।
आप को, कोई क्या कहते हैं हम दो दिन किए हमको दिक्कत हो रही।
जी।
आप अगर नियमित करेंगे तभी फायदा है।
अच्छा।
अब ये नहीं कि आप दो ने दो दिन कर लिया उसके बाद बंद कर दिया, भाई हमने योगा किया या प्राणायाम किया टहला, हमको फायदा नहीं हुआ।
जी जी। प्रोफेसर गुप्ता साहब, मैं आपसे हमारी अक्सर बातचीत होती रहती है और आप डॉक्टर होने के साथ साथ आप अपने जीवन पर भी बड़ा अंकुश रखते हैं। आपने अभी थोड़ी देर पहले हमारी आपकी बात हो रही थी, आपने बताया कि आपने नौ दिन तक जो है केवल पानी का आहार लिया। खान पान से क्या इस तरह की बीमारियाँ दूर हो सकती हैं क्या?
जल ही जीवन है। हम जानते हैं कि हमारा 90 परसेंट शरीर जल से बना है और मैं समझता हूँ कि जब मैं लोगों को कोई भी राय देता हूँ तो उससे पहले मैं अपने ऊपर भी उसी राय का प्रयोग करता हूँ।
जी। जी।
खैर, विषय से हटते हुए आपको बताऊँ कि ये जो समस्या है कि spondylosis, back pain, joint pains की जो समस्या है, इसके ऊपर काफ़ी काम किया गया है।
जी। जी। जी।
स्पेशली कार्डियक सर्जरी और कार्डियोलॉजी के क्षेत्र में।
जी।
और ये पाया गया है कि बैक ऑफिस में काम करने वाले बच्चे और बड़े बड़े ऑफिस के अंदर घंटों घंटों बैठ के काम करने वाले बच्चे जो कभी कभी रात भर की शिफ्ट में भी काम करते हैं, उनके लिए संभव नहीं है कई बार कि वो नियमित व्यायाम कर सकें।
जी।
तो उनके लिए एक बहुत सुंदर और सरल तरीका है और आपके ऑफिस में आप प्रयोग कर सकते हैं।
जी।
मेरे सारे जितने भी ऑफिशियल कलीग्स हैं या मेरे सबॉर्डिनेट्स हैं, उनको मैं ये राय देता हूँ और करवाता हूँ।
जी। जी।
वो ये कि कभी भी एक घंटे से ज़्यादा एक कुर्सी पे या एक स्थान पर बैठ के कोई भी काम ना करें और हर घंटे कम से कम पाँच मिनट तक वो उनको छूट है कि वो ऑफिस से निकलें, घूमें घामें, किसी से बात करें, एक गिलास पानी पिएं, अपने को ईज करें और उसके बाद फिर से काम करें।
जी। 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 जी।
ये देखा गया है कि जो लोग एक घंटे से ज़्यादा लगातार बैठ के काम करते हैं उनके लाइफ स्टाइल डिजीजेस का इंसिडेंस बहुत ज़्यादा होता है।
जी। जी।
कहना नहीं चाहिए लेकिन मैं बताता हूँ, एक मल्टीनेशनल कंपनी है वर्ल्ड की जो कि फर्स्ट ट्रिलियन डॉलर कंपनी थी, उन्होंने अपने हेड ऑफिस में वॉकिंग डेस्क बनाई हैं और किसी के लिए भी बैठने के लिए चेयर नहीं है, वो सब खड़े होकर काम करते हैं।
जी। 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 जी।
और वहाँ पे इस काम को करने के एक साल के अंदर अंदर depression, joint pains, Lethargy, obesity सबके इंसिडेंस में काफ़ी कमी आई है।
जी।
तो हम लोग कम से कम आधुनिक जीवन में जो काम कर रहे हैं वो ये कर सकते हैं।
मुकेश जी, एक दिक्कत आधुनिक जीवन शैली की ये भी है कि देर तक, देर रात तक काम करना और जगना देर तक, फिर देर तक सोना अगले दिन, तो क्या इससे दिक्कतें जो हो रही हैं?
हाँ सर। हाँ, इससे भी मैं ज़्यादा दिक्कतें इससे भी हैं।
जी, तो हाँ। क्या योग आ, से क्या इस तरह की, देखिए कई बार तो व्यवस्था में ये होता है, क्योंकि बहुत सारे, जैसा अभी प्रोफेसर साहब बता रहे थे कि जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं वो वहां पर बोझ बहुत ज्यादा होता है, देर तक लोगों को काम करना होता है, तो क्या योग से इस पर कुछ मदद मिल सकती है?
हाँ, व्यवस्था में नहीं, योग पे तो आजकल हर चीज है। योग से हम लोगों को एक अलग एनर्जी मिलती है, जिससे ताकत मिलती है।
जी।
आप डेली नहीं कर सकते तो हफ्ते में कर, अगर सुबह नहीं कर सकते तो शाम में भी कर सकते हैं।
जी।
तो उससे आपको प्रॉपर एनर्जी मिलती है।
जी।
आप उसको अगर करते हैं तो प्रॉपर एनर्जी मिलेगी, आपको अंदर से एक ताकत मिलती है जिससे आप कोई भी काम फिर आसानी से कर सकते हैं।
जी। जी।
दिक्कत कोई नहीं आएगी कभी भी।
जी। पंकज जी, अवसाद के बहुत सारे केसेस आते हैं आपके पास भी, आपसे मेरी चर्चा हुई इस बारे में, क्या इसके लिए क्या आप समझते हैं किस तरह से? जी।
अवसाद, डिप्रेशन,
जी।
कोई शब्द ऐसा नहीं है जो कि समझने लायक ना हो।
जी।
आया कहां से?
जी।
आने का जो है वो दिनचर्या हमारी, जैसे हम उठते हैं अलग अलग बातों से, अलग अलग तरीकों से हमारे ऊपर प्रेशर आता है।
जी। जी।
पारिवारिक प्रेशर है, कामकाज का प्रेशर है।
जी।
तो सवाल ये उठता है कि क्या वो अवसाद की स्थिति, वो डिप्रेशन की स्थिति जो हमारे शरीर में आ रही है, वो किस वजह से आ रही है?
जी। जी।
वजह वही हमारे इर्द गिर्द के जो है प्रेशर है वही होते हैं।
जी।
बचाने के लिए हमें क्या करना है, जैसे हमारे योग गुरु ने कहा, हमारे सर ने कहा कि आप अपने पे नियंत्रण करें।
हम्म हम्म जी।
अवसाद किसी को बता के नहीं आता है कि वो अवसाद आ रहा है।
जी। जी।
वो बैठा है, बैठे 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 उसमें चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, रोने लगता है, कुछ भी करने लगता है, किसी चीज को बार बार करने लगता है, शांत हो जाता है।
जी। जी। जी।
इन सब चीजों को समझते समझते बहुत देर हो जाती है।
जी।
हमारे परिवार में अगर कोई ऐसा शख्स होता है तो तुरंत उसको हमें किसी मनोचिकित्सक से या अपने फिजिशियन से परामर्श में लेके, क्योंकि उसके हिसाब से जब वो बैठेगा तो टेढ़ा बैठेगा, सोएगा तो अलग तरीके से सोएगा।
जी। जी।
तो अवसाद से भी हमारे शरीर में आने वाले चेंजेस से तकलीफों का अंबार बनता चला जाता है।
जी।
और सबसे अच्छा है कि मेडिटेशन से और तरीकों से भी हम उसको योग के माध्यम से भी और शारीरिक संकल्प के माध्यम से भी हम बेहतर कर सकते हैं।
जी। प्रोफेसर गुप्ता साहब, आप क्या समझते हैं ये अवसाद का क्या हृदय रोग से कुछ संबंध है?
जी, अभी रिसर्च ये बताती हैं कि जो लोग डिप्रेशन में होते हैं और उनमें हार्ट डिजीजेस का इंसिडेंस कुछ ज़्यादा ही होता है, या जिनको हार्ट डिजीज़ होती है उनमें डिप्रेशन का, अब ये कोरिलेशन तो मालूम है, लेकिन ये नहीं मालूम है कि जैसे कि कहते हैं ना कि पहले मुर्गी आई और कि पहले अंडा आया, तो ये नहीं मालूम है, लेकिन इन दोनों के बीच में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कोरिलेशन पाया जाता है।
जी। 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 जी।
तो यदि कोई व्यक्ति डिप्रेशन में है और अभी हमें यह मालूम पड़ा है कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन आदमियों में जो होता है, मर्दों में होता है, वो फर्स्ट स्टेज होती है आर्टीरियल डिजीज़ की, और वो आर्टीरियल डिजीज़ ही कॉर्नरी आर्टरी डिजीज़, जिसे एंजाइना की डिजीज़ बोलते हैं, और बाद में जो हार्ट अटैक में परिवर्तित हो जाती है, उनमें देखी जाती है।
जी। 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 जी।
तो डिप्रेशन को लाइटली नहीं लेना चाहिए, लेकिन डिप्रेशन को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया जो उपाय अभी तक जो मुफ्त का उपाय है जो देखा गया है, वो है नियमित व्यायाम।
जी। जी। जी।
आप देखेंगे कि जितने भी खिलाड़ी होते हैं सारी दुनिया में जो कि रेगुलर परफॉर्मेंस स्पोर्ट्स करते हैं या रेगुलर स्पोर्ट्स खेलते हैं, इन लोगों में डिप्रेशन की दर बहुत ही कम पाई जाती है।
जी। हम्म हम्म। जी।
दूसरा है, जैसे कि योग गुरु जी ने बताया कि मेडिटेशन, मैं मेडिटेशन खुद करता हूँ करीब आधा घंटा डेली सवेरे उठने के तुरंत बाद, और मैंने ये देखा है, और कभी-कभी रात को भी करता हूँ सोने से पहले, तो मैंने ये देखा है कि डिप्रेशन की तो बात नहीं करूँगा कि मुझे डिप्रेशन नहीं होता, लेकिन ये ज़रूर है कि मेडिटेशन से आपका फोकस, आपकी एनालिटिकल पावर, चीज़ों को, कठिन समस्याओं को सुलझाने और समझने और उनसे डील करने की शक्ति आपको आती है।
हम्म। जी। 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 जी।
और यदि ये है तो डिप्रेशन का कोई कारण नहीं बनता है।
हम्म। जी। पंकज जी आ, समय तो तेज़ी से बीत रहा है। हम एक सवाल छोटा सा लेना चाहेंगे आपसे।
हाँ जी।
ये घुटनों की प्रॉब्लम आजकल बहुत ज़्यादा हो रही है तो इसके लिए आपका क्या सुझाव है? आपने हड्डी पर भी, हड्डी रोगों पर बहुत आपने काम किया है।
हाँ राजीव जी, जैसा आप बता रहे हैं, घुटनों का रोग।
खास तौर पे मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आजकल घुटने बदलने के बहुत सारे केसेस आने लगे हैं।
हाँ मैं उसको बताता हूँ अभी।
जी।
सबसे पहले घुटनों का रोग।
जी।
घुटनों का रोग अगर समय से पहले आ रहा है, एक डीजनरेशन चेंजेस है, डीजनरेटिव चेंजेस है, आफ्टर फिफ्टीज सिक्सटीज अगर हमारे घुटनों में चेंजेस आ रहे हैं तो वो काफी हद तक नेचुरल है।
जी। जी। जी।
लेकिन अगर यही चेंजेस, यही घुटनों का दर्द हमारे शरीर में 18, 20, 25, 30 साल में आना शुरू हो जा रहा है तो वो एक मर्ज हो जाता है।
किस अवस्था में आना चाहिए वैसे ये घुटनों की समस्या?
नहीं, आने तो दर्द कभी नहीं चाहिए, मैं तो यही कहूँगा कभी नहीं आना चाहिए।
<laughs> अच्छा। जी।
लेकिन अमूमन जब हम थोड़ा सा उम्र दराज होते हैं तो हमारे शरीर में सिक्सटीज के बाद घुटनों की परेशानी चलने में, उठने दौड़ने में महसूस होती है, क्योंकि तब तक डीजनरेशन से कार्टिलेज डैमेज होता है।
जी। जी। लेकिन उनके पहले नहीं।
लेकिन अगर बिना कार्टिलेज डैमेज हुए हमारे घुटनों में दर्द आ रहा है तो फिर वो हमारा लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर है, जिसके लिए आज हम बैठे हैं यहाँ पे।
जी। जी। हम्म।
हमारे उठने का तरीका, हमारे बैठने का तरीका और साथ में हमारे दौड़ने का तरीका, खान पान का तरीका।
जी।
कई बार घुटनों का दर्द यंग एज में यूरिक एसिड के बढ़ने की वजह से हो जाता है।
हम्म।
कई बार यंग एज में घुटनों का दर्द स्पाइन से स्लिप डिस्क की वजह से रेफर्ड पेन से महसूस होता है और हम घुटनों का दर्द कहते हैं आर्थराइटिस, गठिया ये हो गया, लेकिन कॉज उसका स्पाइन हो सकता है, क्योंकि हमने यंग एज में जिम वगैरह करने के चक्कर में, हैवी वेट के चक्कर में कस के लोड उठाया और हमारे शरीर को तुरंत स्पाइन पे स्ट्रेस आता है और आते आते ही उसमें प्रॉब्लम आ जाती है।
जी। जी। जी।
तो घुटनों का दर्द किस समय आ रहा है ये इंपॉर्टेंट है। प्रत्यारोपण करना है कि नहीं करना है ये तो उसकी स्टेजेस पे डिपेंड करता है। आदमी चाहता है कि न बदला जाए, लेकिन अगर उसका घुटना कुछ इस तरह के है कि उसमें कार्टिलेज पूरी तरह से डैमेज है तो मशवरा होगा कि बदलाएं, और अगर उसमें जरा सा भी चांसेस हैं वेज करेक्शन करके, स्लीपर करेक्शन करके या नी हिंज ब्रेस की वगैरह से उसको हम चला सकते हैं, तो उसको मानसिक सांत्वना मिलेगी, हिम्मत के साथ वो चल सकता
जी। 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 यानी कि अगर रीढ़ की हड्डी पर ध्यान दिया जाए तो घुटने बेहतर तरीके से।
है। बिल्कुल बिल्कुल सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमारे शरीर में रीढ़ की हड्डी है, फिर हमारा हार्ट आता है, फिर ब्रेन आता है।
जी। तो आज की इस चर्चा से ये निकला कि जैसा कि हमारे मनीषी कह गए हैं, क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व से बना शरीरा। तो ये इन पांच तत्वों से अगर हम जुड़ करके चलें, और दूसरी बात ये सामने आई कि हम लोग सवेरे उठे, खान पान पर नियंत्रण रखें, अधिक से अधिक पानी पिएं।
खान पान पर।
पंकज जी कुछ कहना चाह रहे हैं जल्दी से?
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि health is wealth and it's tax free.
जी।
हमारी जो क्षमता है शरीर की वही हमारी स्वस्थता भी है, उसी से हम अपने को बचा सकते हैं और कोई टैक्स नहीं देना है।
जी। जी। तो कुल मिलाकर के हम इसी निष्कर्ष पे पहुंचे हैं कि हमको प्राकृतिक संसाधनों से जुड़ना है, अपना व्यायाम वगैरह करना है, ध्यान करना है, और साथ साथ अगर हम आधुनिक जीवन शैली को अपनाए हुए हैं, आधुनिक यंत्रों का उपयोग कर रहे हैं, तो उनको भी हमें बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से और अपने पोस्चर को ध्यान में रखते हुए वो करना होगा। आज की इस चर्चा में आप सब लोग जुड़े और हमें ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां आपने दी। मैं प्रोफेसर निर्मल गुप्ता जी का, डॉक्टर पंकज श्रीवास्तव जी का, मुकेश कुमार सिंह जी का बहुत आभारी हूँ। आप सबको बहुत धन्यवाद देता हूँ और दर्शकों का भी बहुत आभारी हूँ। आप सब के लिए भी मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ। आप हमारे साथ जुड़े, हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहिएगा अगले कार्यक्रमों के साथ। का नमस्कार।